समस्त मातृ शक्तियों, भाई बंधुओं, सादर जय श्री कृष्ण। देव प्रबोधिनी देव उठनी एकादशी का खास महत्व धर्म ग्रंथों में बताया है। इस व्रत को जो भी स्त्री पुरुष श्रद्धा के साथ करते हैं, श्रद्धा पूर्वक भगवान लक्ष्मी नारायण जी की पूजा अर्चना करते हैं और देव प्रबोधिनी एकादशी की व्रत कथा को श्रवण करते हैं, उन्हें धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष फलों की प्राप्ति होती है। समस्त पापों का नाश होता है। भगवान श्री हरि की कृपा से उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। तो मित्रों, आज आपको हम बताएंगे देव प्रबोधिनी एकादशी का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, इसका खास महत्व क्या है और इस दिन आपको विशेष उपाय किस प्रकार से करना चाहिए जिससे कि भगवान लक्ष्मी नारायण जी की कृपा दृष्टि सदैव आपके ऊपर बनी रहे। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को देव प्रबोधिनी एकादशी या देव उठनी एकादशी के नाम से जानते हैं। इस साल देव प्रबोधिनी एकादशी का खास संयोग दिनांक 4 नवंबर 2022 को बन रहा है। इस दिन भगवान विष्णु जी 4 महीने के बाद योग निद्रा से जागेंगे। ऐसे में 4 महीनों में जिन मांगलिक कार्यों पर रोक लगी थी वह हट जाएगी। इसके बाद से शुभ मांगलिक कार्यों का सिलसिला आरंभ हो जाएगा। इसके साथ ही देव उठनी एकादशी से शादी विवाह जैसे मांगलिक कार्य भी आरंभ होंगे। हिंदू पंचांग के अनुसार देव उठनी एकादशी इस साल 4 नवंबर 2022 को मनाई जाएगी। वहीं इस एकादशी का पारण दिनांक 5 नवंबर को किया जाएगा। तो आइए अब हम जानते हैं देव प्रबोधिनी एकादशी का शुभ मुहूर्त और पूजा विधि और इसका क्या खास महत्व होता है। तो एकादशी तिथि आरंभ होगी 3 नवंबर को शाम के सात बज के तीस मिनट पर आरंभ होगी। एकादशी तिथि समाप्त होगी 4 नवंबर को शाम के छह बज के आठ मिनट पर समाप्त होगी। तो उदया तिथि के अनुसार 4 नवंबर को यह व्रत रखा जाएगा। देव प्रबोधिनी एकादशी पर Tulsi और शालिग्राम जी का विवाह संपन्न करवाया जाता है। इसका विशेष फल प्राप्त होता है। तो 4 महीने के बाद भगवान विष्णु जी जब योग निद्रा से जागते हैं तो शालिग्राम जी और Tulsi जी का विवाह संपन्न करवाया जाता है। इसके बाद से ही शादी और सगाई के लिए शुभ मुहूर्तों की शुरुआत होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार 4 महीने विश्राम करने के बाद भगवान विष्णु जी फिर से सृष्टि के संचालन का कार्य अपने हाथों में लेते हैं। इससे पहले आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी यानी देवशयनी एकादशी से कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तक भगवान विष्णु जी शयन में रहते हैं। तो देव प्रबोधिनी एकादशी की पूजा अन्य एकादशियों की तरह होती है, लेकिन इसमें इस दिन Tulsi और शालिग्राम जी का विवाह संपन्न करवाया जाता है, इसलिए देव उठनी एकादशी का दिन खास माना जाता है। इस दिन अपने घर के आंगन में भगवान विष्णु जी के पद चिन्ह बनाना चाहिए। इसके साथ ही शाम के समय मुख्य द्वार के दोनों तरफ शुद्ध घी के दीपक जलाना चाहिए। इसके बाद रात के समय पूरे विधि विधान से भगवान विष्णु जी की पूजा करना चाहिए। फिर पूजन के बाद शंख और घंटियां आदि बजा करके भगवान विष्णु जी को जगाना चाहिए। तो देव उठनी या देव प्रबोधिनी एकादशी के दिन कुछ लोग व्रत भी रखते हैं। व्रत रखने का विशेष फल प्राप्त होता है। कुछ लोग इस दिन निर्जल व्रत भी रखते हैं। ऐसे में अगर आपके लिए निर्जल व्रत रखना संभव नहीं हो तो इस दिन एक वक्त फलाहार करके आप व्रत कर सकते हैं। वहीं बीमार, बूढ़े और बच्चों के लिए व्रत रखना अनिवार्य नहीं है। एकादशी के दिन भूल से भी चावल आपको नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा व्रत के दौरान प्याज, लहसुन और तामसिक वस्तुओं का सेवन करने से आपको बचना चाहिए। तो शास्त्रों की मान्यता के अनुसार जिनके घर में पुत्री नहीं है वे देव प्रबोधिनी एकादशी पर Tulsi vivah करवा करके कन्यादान का पुण्य फल प्राप्त कर सकते हैं। इस दिन शाम के समय Tulsi जी और शालिग्राम जी का विवाह करवाया जाता है। साथ ही इस दिन माता Tulsi जी को दुल्हन की तरह सजाना चाहिए। ऐसे में अगर आप किन्हीं कारणों के कारण Tulsi vivah नहीं करा पा रहे हैं तो इस दिन शाम के समय Tulsi जी को श्रृंगार की वस्तुएं अर्पित करें और अगले दिन किसी जरूरतमंद सुहागिन महिला को यह वस्तुएं दान में कर दें, दान देवें। तो मान्यता ऐसी है कि ऐसा करने से उतना ही पुण्य फल मिलता है जितना कि Tulsi vivah संपन्न करवाने से मिलता है। तो आइए अब हम जानते हैं कि देव उठनी एकादशी के दिन सूर्यास्त के बाद आपको क्या करना शुभ रहेगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार देव उठनी एकादशी के दिन Tulsi जी की पूजा अत्यंत शुभ फलदायी होती है। इस दिन जल में कच्चा दूध मिला करके Tulsi माता को अर्पित करने से उनकी विशेष कृपा प्राप्त होती है। इसके साथ ही इस दिन Tulsi माता को रोली, सिंदूर, अक्षत, कुमकुम, चुनरी, सोलह श्रृंगार की वस्तुएं और भोग अर्पित करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसके अलावा कर्पूर और शुद्ध घी का दीपक जला करके Tulsi माता जी की आरती भी आपको श्रद्धा पूर्वक करना चाहिए। देव उठनी एकादशी के दिन शालिग्राम जी और Tulsi जी का विवाह संपन्न करवाएं। ऐसे में इस दिन शालिग्राम जी और Tulsi का विवाह आपको श्रद्धा पूर्वक करना चाहिए। अगर ऐसा ना कर सके तो सामान्य रूप से आप पूजा करें। शाम के समय सूर्यास्त के बाद Tulsi के पास शुद्ध घी का दीपक जलावें और तुलसी नामाष्टक का पाठ श्रद्धापूर्वक करें। तुलसी नामाष्टक स्तोत्र में Tulsi जी के आठ नाम होते हैं। तो मान्यताओं के अनुसार देव उठनी एकादशी के दिन तुलसी नामाष्टक का पाठ करने से घर में सुख, समृद्धि और शांति रहती है और माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा मिलती है। तो Tulsi जी का मंत्र इसे विशेष प्रकार से इस प्रकार से है। इस मंत्र का उच्चारण इस दिन आपको पूजा करते वक्त अवश्य करना चाहिए। वृंदा वृंदावनी विश्व पूजिता विश्व पाविनी, पुष्पसारा नंदिनी च Tulsi कृष्ण जीवनी, एतत् नाम अष्टकम चैव स्तोत्रम नामार्थ संयुतम यह पठेत ताम संपूज्य सोभव मेघ फलम लभेत। यह Tulsi नामाष्टक है। इसका उच्चारण करने से माता Tulsi जी की विशेष कृपा मिलती है और देवी लक्ष्मी जी का भी आशीर्वाद मिलता है। तो Tulsi जी के आठ नाम इस प्रकार से हैं। आप चाहें तो इन नामों का उच्चारण या इनका श्रवण इस दिन करें, आपको अनंत गुणा फलों की प्राप्ति होती है। तो माता Tulsi जी के नाम इस प्रकार से हैं। ओम वृंदाय नमः, ओम वृंदावन्ये नमः, ओम विश्वपूजिताय नमः, ओम विश्वपावन्ये नमः, ओम पुष्पसाराय नमः, ओम नंदिन्ये नमः, ओम तुलस्यै नमः, ओम कृष्ण जीवन्ये नमः। यह आठ नाम माता Tulsi जी के हैं। इनका श्रद्धापूर्वक जाप इस दिन या उच्चारण आपको अवश्य करना चाहिए। तो देव प्रबोधिनी एकादशी पर श्रद्धापूर्वक लक्ष्मी नारायण भगवान की पूजा करने के पश्चात यह व्रत कथा अवश्य श्रवण करना चाहिए। इस व्रत कथा को श्रद्धापूर्वक सुनने से इस व्रत का पूरा पूरा फल प्राप्त होता है। भगवान लक्ष्मी नारायण जी की विशेष कृपा मिलती है। तो कथा इस प्रकार से है। प्राचीन प्राचीन कथा के अनुसार ब्रह्मा जी बोले, हे मुनि श्रेष्ठ, अब पापों को हरने वाली और पुण्य और मुक्ति को देने वाली एकादशी का महात्म्य श्रद्धापूर्वक सुने। पृथ्वी पर गंगा की महत्ता और समुद्रों तथा तीर्थों का प्रभाव तभी तक है जब तक कि कार्तिक की देव प्रबोधिनी एकादशी तिथि नहीं आती। मनुष्य को जो फल एक हजार अश्वमेघ और एक सौ राजसूय यज्ञों से मिलता है, वही प्रबोधिनी देव उठनी एकादशी से मिलता है। नारद जी कहने लगे कि हे परमपिता, एक समय भोजन करने, रात्रि को भोजन करने तथा सारे दिन उपवास करने से क्या फल मिलता है, सो विस्तार से बतलाइए। तो ब्रह्मा जी कहते हैं कि हे पुत्र, एक बार भोजन करने से एक जन्म और रात्रि में भोजन करने से दो जन्म तथा पूरा दिन उपवास करने से सात जन्मों के पाप नष्ट होते हैं। जो वस्तु त्रिलोकी में न मिल सके और दिखे भी नहीं, वह हरि प्रबोधिनी देव प्रबोधिनी एकादशी के व्रत से प्राप्त हो जाती है। तो मेरु और मंदराचल के समान भारी पाप भी इससे नष्ट होते हैं तथा अनेक जन्म में किए हुए पाप समूह क्षण भर में भस्म हो जाते हैं। जैसे रुई के बड़े ढेर को अग्नि की छोटी सी चिंगारी पल भर में भस्म कर देती है। तो विधि पूर्वक थोड़ा सा पुण्य कर्म बहुत ही फल दे देता है, परंतु विधि विधान रहित यानी बिना विधि के अधिक किया जाए तो उसका भी फल कुछ नहीं मिलता है। संध्या न करने वाले, नास्तिक वेद निंदक धर्मशास्त्र को दूषित करने वाले, पाप कर्मों कर्मों में सदैव रत रहने वाले, धोखा देने वाले, ब्राह्मण और शूद्र परिस्त्री का गमन करने वाले तथा ब्राह्मणी से भोग करने वाले, ये सब चांडाल के समान माने गए हैं। जो विधवा अथवा सधवा ब्राह्मणी से भोग करते हैं, वे अपने कुल को ही नष्ट कर देते हैं। परिस्त्रीगामी के संतान नहीं होती है और उसके पूर्व जन्म के संचित सब अच्छे कर्म नष्ट हो जाते हैं।
जो गुरु और ब्राह्मणों से अहंकार युक्त बात करता है, वह भी धन और संतान से हीन होता है। भ्रष्टाचार करने वाला, चांडाल से भोग करने वाला, दुष्ट की सेवा करने वाला और नीच मनुष्य की सेवा करते हैं या संगति करते हैं, ये सब पाप हरि प्रबोधिनी एकादशी के व्रत से समाप्त हो जाते हैं। जो मनुष्य इस एकादशी के व्रत को करने का संकल्प मात्र करते हैं, उनके सौ जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। जो इस दिन रात्रि जागरण करते हैं, उनके आने वाली दस हजार पीढ़ियां स्वर्ग को जाती है। नरक के दुखों से छुटकारा और प्रसन्नता के साथ सुसज्जित होकर वे विष्णु लोक को चले जाते हैं। ब्रह्म हत्या आदि महान पाप भी इस व्रत के प्रभाव से नष्ट हो जाते हैं। जो फल समस्त तीर्थों में स्नान करने, गौ, स्वर्ण और भूमि आदि का दान करने से होता है, वही फल इस एकादशी की रात्रि को जागरण करने से मिलता है। हे मुनि शार्दुल, इस संसार में उसी मनुष्य का जीवन सफल है जिसने हरि प्रबोधिनी एकादशी का व्रत किया है। वही ज्ञानी, तपस्वी और जितेंद्रिय है तथा उसी को भोग और मोक्ष मिलता है जिसने इस एकादशी का व्रत श्रद्धापूर्वक किया है। वह विष्णु भगवान को अत्यंत प्रिय, मोक्ष के द्वार को बताने वाली और उसके तत्व को ज्ञान देने वाली है। मन, कर्म, वचन तीनों प्रकार के पाप इस रात्रि को जागरण करने से नष्ट होते हैं। इस दिन जो मनुष्य भगवान की प्रसन्नता के लिए स्नान, दान, तप, यज्ञ आदि करते हैं, वे अक्षय पुण्य को प्राप्त करते हैं। प्रबोधिनी एकादशी के दिन व्रत करने से मनुष्य के बाल, यौवन और वृद्धा अवस्था में किए गए समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। इस दिन रात्रि जागरण का फल चंद्र सूर्य ग्रहण के समय स्नान करने से हजार गुना अधिक होता है। अन्य कोई पुण्य इसके आगे व्यर्थ है। जो मनुष्य इस व्रत को नहीं करते उनके अन्य पुण्य पुण्य भी व्यर्थ हो जाते हैं। अतः हे नारद, तुम्हें भी विधि पूर्वक इस व्रत को करना चाहिए। जो कार्तिक मास में धर्मपरायण होकर के अन्न नहीं खाते, उन्हें चांद्रायण व्रत का फल प्राप्त होता है। इस मास में भगवान दान आदि से जितने प्रसन्न नहीं होते हैं, जितने शास्त्रों में लिखी कथाओं को सुनने से होते हैं। कार्तिक मास में जो भगवान विष्णु जी की कथा का एक या आधा श्लोक भी पढ़ते हैं या सुनते हैं या सुनाते हैं, उनको भी एक सौ गायों के बराबर दान के बराबर फल प्राप्त होता है। अतः अन्य सब कर्मों को छोड़ करके कार्तिक मास में मेरे सन्मुख बैठ करके कथा पढ़ना अथवा सुनना चाहिए। जो कल्याण के लिए इस मास में हरि कथा कहते हैं, वे सारे कुटुंब का क्षण मात्र में उद्धार कर देते हैं। शास्त्रों की कथा कहने सुनने से दस हजार यज्ञों का फल मिलता है। जो नियम पूर्वक हरि कथा सुनते हैं, वे एक हजार गौदान का फल पाते हैं। विष्णु जी के जागने के समय जो भगवान की कथा सुनते हैं, वे सातों द्वीपों समेत पृथ्वी के दान करने का फल पाते हैं। कथा सुनकर के वाचक को जो मनुष्य सामर्थ्य के अनुसार दक्षिणा देते हैं, उनको सनातन लोक की प्राप्ति होती है।
तो व्रत करने की विधि इस प्रकार से है। ब्रह्मा जी की बात सुनकर के नारद जी ने कहा कि भगवान, इस एकादशी के व्रत की विधि हमसे कहिए और बताइए कि कैसा व्रत हमको करना चाहिए। इस पर ब्रह्मा जी ने कहा कि ब्रह्म मुहूर्त में जब दो घड़ी रात्रि रह जाए तब उठ करके शौच आदि से निवृत्त होकर के दंत धावन आदि करें, दांतों को साफ करें और नदी, तालाब, कुआं, बावड़ी या घर में जैसा भी संभव हो आपको तीर्थ का ध्यान करके स्नान आदि करना चाहिए। फिर भगवान की पूजा करके कथा को श्रवण करना चाहिए। फिर व्रत के नियमों को ग्रहण आपको करना चाहिए। उस समय भगवान से प्रार्थना करें कि हे भगवान, आज मैं निराहार रह करके आपका व्रत करूंगा, आप मेरी रक्षा कीजिए। फिर दूसरे दिन द्वादशी को भोजन करूंगा। तत्पश्चात भक्ति भाव से व्रत करें तथा रात्रि को भगवान के आगे नृत्य गीत आदि करना चाहिए और कृपणता त्याग करके, कंजूसी त्याग करके बहुत से फूलों और फल, अगर धूप आदि से भगवान का पूजन अर्चन करना चाहिए और शंख के जल से भगवान को अर्घ्य देना चाहिए। इसका समस्त तीर्थों से करोड़ों गुना फल प्राप्त होता है। जो मनुष्य अगस्त के पुष्प से भगवान का पूजन करते हैं उन्हें आगे इंद्र, उनके आगे इंद्र भी हाथ जोड़ता है। तपस्या करके संतुष्ट होने पर हरि भगवान को जो नहीं करते वह अगस्त के पुष्पों से भगवान को अलंकृत करने से करते हैं। जो कार्तिक मास में बिल्व पत्र से भगवान की पूजा करते हैं वे मुक्ति को प्राप्त करते हैं। कार्तिक मास में जो Tulsi से भगवान का पूजन करते हैं उनको दस हजार जन्मों के उनके पाप नष्ट होते हैं। Tulsi दर्शन करने, स्पर्श करने, कथा कहने, नमस्कार करने, स्तुति करने, Tulsi रोपण करने और Tulsi जी में जल सींचने और प्रतिदिन पूजन सेवा आदि करने से हजार करोड़ युग पर्यंत विष्णु लोक में निवास करते हैं। जो Tulsi का पौधा इस दिन लगाते हैं उनके कुटुंब से उत्पन्न होने वाले प्रलय काल तक विष्णु भगवान के लोक में निवास करते हैं। Tulsi रोपण का महत्व मुनि रोपी Tulsi जितना जड़ों का विस्तार करती है उतने ही हजार युग पर्यंत Tulsi रोपण करने वाले सुकृत का विस्तार होता है। जिस मनुष्य की रोपी हुई Tulsi जितनी शाखा उसकी होती है, जिसकी प्रशा-, प्रशाखा बीज और फल पृथ्वी में बढ़ते हैं, उतने ही कुल जो बीत गए हैं और जो होंगे हजार कल्प तक विष्णु लोक में निवास करते हैं। जो कदम्ब के पुष्पों से श्रीहरि का पूजन करते हैं वे सभी, वे कभी भी यमराज को नहीं देखते हैं। जो गुलाब के पुष्पों से भगवान का पूजन करते हैं उन्हें मुक्ति मिलती है। जो वकुल अशोक के पुष्पों से भगवान का पूजन करते हैं वे सूर्य चंद्रमा रहने तक किसी प्रकार का शोक नहीं पाते हैं। जो मनुष्य सफेद या लाल कनेर के पुष्पों से भगवान का पूजन करते हैं उन पर भगवान अत्यंत प्रसन्न होते हैं। जो भगवान पर आम की मंजरी अर्पित करते हैं वे करोड़ों गायों के दान का फल पाते हैं। जो दूर्वा के अंकुरों से भगवान की पूजा करते हैं वे सौ गुना पूजा का फल ग्रहण करते हैं। जो शमी के पत्र से भगवान की पूजा करते हैं उनको महाघोर यमराज के मार्ग का भय नहीं रहता है। जो भगवान को चंपा के पुष्पों से पूजते हैं वे फिर संसार में नहीं आते हैं। केतकी के पुष्प चढ़ाने से करोड़ों जन्म के पाप नष्ट हो जाते हैं।
और पीले रक्त वर्ण के कमल के पुष्पों से भगवान का पूजन करने वाले को श्वेत द्वीप में निवास मिलता है। इस प्रकार रात्रि को भगवान का पूजन करके प्रातःकाल होने पर नदी पर जाना चाहिए और वहां स्नान, जप तथा प्रातःकाल के कर्म करके घर पर आकर के विधि पूर्वक भगवान केशव का पूजन करें। व्रत की समाप्ति पर विद्वान ब्राह्मणों को भोजन करवाएं और दक्षिणा देकर के क्षमा याचना करें। इसके पश्चात भोजन, गौ और दक्षिणा देकर के गुरु का पूजन करें और ब्राह्मणों को दक्षिणा दें और जो चीज व्रत के आरंभ में छोड़ने का आपने नियम लिया था वह ब्राह्मणों को देवें। रात्रि में भोजन करने वाला मनुष्य ब्राह्मणों को भोजन करावें और स्वर्ण सहित बैलों का दान करें। जो मनुष्य मांसाहारी मांसाहारी नहीं है वह गौ का दान करें। आंवले से स्नान करने वाले मनुष्य को दही और शहद का दान करना चाहिए। जो फलों को त्यागे वह फलाहार का दान करें। तेल छोड़ने से घृत और घृत छोड़ने से दूध, अन्न छोड़ने से चावल का दान किया जाता है। इस प्रकार जो मनुष्य भूमि शयन का व्रत लेते हैं उन्हें शैया दान करना चाहिए। साथ ही Tulsi सब सामग्री सहित देना चाहिए। पत्ते पर भोजन करने वालों को सोने का पत्ता घृत सहित दान में देना चाहिए। मौन व्रत धारण करने वालों को ब्राह्मण और ब्राह्मणी को घृत तथा मिठाई का भोजन करवाना चाहिए। बाल रखने वालों को दर्पण, जूता छोड़ने वालों को एक जोड़ी जूता और लवण त्यागने वालों को शर्करा, मंदिर में दीपक जलाने वालों को तथा नियम लेने वालों को व्रत की समाप्ति पर ताम्र अथवा स्वर्ण के पत्र पर घृत और बत्ती रख करके विष्णु जी के भक्त ब्राह्मण को दान में देना चाहिए। एकांत व्रत में आठ कलश वस्त्र और स्वर्ण से अलंकृत करके दान देना चाहिए। यदि यह भी न हो सके तो इसके अभाव में ब्राह्मणों का सत्कार सब व्रतों को सिद्ध करने वाला कहा गया है। इस प्रकार ब्राह्मणों को प्रणाम करके विदा करें। इसके पश्चात स्वयं भोजन ग्रहण करें। जिन वस्तुओं को जो चातुर्मास में छोड़ा हो उन वस्तुओं की समाप्ति करें, अर्थात ग्रहण करने लग जाएं। तो हे राजन, जो बुद्धिमान इस प्रकार चातुर्मास व्रत निर्विघ्न समाप्त करते हैं वे कृतकृत्य हो जाते हैं और फिर उनका जन्म नहीं होता है। यदि व्रत भ्रष्ट हो जाए तो व्रत करने वाला कोढ़ी या अंधा हो जाता है। भगवान कृष्ण कहते हैं कि राजन, जो तुमने पूछा था वह सब मैंने तुमको बतलाया है। इस कथा को पढ़ने और सुनने से गौदान का फल प्राप्त होता है और समस्त पापों का भी नाश हो जाता है और भगवान श्री हरि की कृपा मिलती है। इस व्रत का पूरा पूरा फल मिलता है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व अधिक से अधिक शेयर अवश्य करें, जिससे कि अधिक से अधिक भक्तजन इसका लाभ प्राप्त करते रहेंगे और इसका पुण्य फल आपको भी उत्तरोत्तर मिलता रहेगा। मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। फिर मिलेंगे।